हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, UP POLICE वो भर्ती जो कि लगातार बीच मझधार में मतलब जो फंसती है वो चली जा रही है। आप लोग देख रहे हैं कि लगातार जो छात्र छात्राएं हैं इससे लेके आवाज़ उठाने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो धरना हो, चाहे वो कोई और किसी प्रकार का प्रदर्शन हो, है ना। कोई सोशल मीडिया के माध्यम से, कोई पत्राचार के माध्यम से, कोई किसी माध्यम से, कोई किसी माध्यम से सरकार के खिलाफ सभी लोग मोर्चाबंदी खोलने पे लगे हुए हैं। दोस्तों, यहाँ बात केवल UP POLICE तक ही सीमित नहीं हो जाती। क्षेत्र के जितने, देश के जितने और प्रदेश के जितने युवा हैं वो सभी बेरोजगारी की मार से परेशान हैं। यहीं इस बीच जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपना कार्य कर रही है, बहुत अच्छा कार्य कर रही है। लगातार जीडी की वैकेंसी आप लोगों को देखने के लिए मिल रही है। बावजूद इसके उत्तर प्रदेश सरकार से कहीं ज़्यादा अच्छा कार्य अदर स्टेट की सरकारें कर रही हैं रोजगार को लेके। वो लगातार वैकेंसियाँ जो है वो समय समय पे डालती चली जा रही हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है जहां एक बार मतलब एक बार वैकेंसी निकालने के बाद में सोचा ही नहीं जाएगा, या तो निकाली जाएगी तो एकाएक धड़ाधड़ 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 वैकेंसी निकाली जाएगी और गायब किया जाएगा तो पाँच पाँच छः छः साल तक का समय गायब कर दिया जाएगा। ऐसे में आप लोगों का बहुत ज़्यादा समय बर्बाद हो गया है। चाहे आप लोग शिक्षक भर्ती ले लो, चाहे आप लोग पुलिस भर्ती ले लो, चाहे आप लोग जिस भर्ती को लेना चाहो, केवल दरोगा की भर्ती एक कामयाब इन्होंने अच्छे टाइम से करा दी है और वो भी नकल से करा दी है, वो भी क्या कामयाब मानो, उसमें भी नकल वाले भर दिए सारे के सारे। तो कहने का मतलब ये है कि एक भी स्पष्ट तरीके से, बढ़िया तरीके से, है ना, जिसे हम लोग बोल सकते हैं बिल्कुल साफ तौर पर क्लीन वैकेंसी ये लोग नहीं कर पाए हैं, यानी पारदर्शी भरी भर्ती जो है इन पर अभी तक नहीं हो पाई है। तो अब जो छात्र है वो पढ़े कि आंदोलन करे कि धरना करे कि सोशल मीडिया पे ट्रेंड छेड़े, आखिर करे क्या? सबसे ज़्यादा परेशान है इस समय तो छात्र सबसे ज़्यादा परेशान है। क्यों? क्योंकि वो तैयारी भी करेगा, दिमाग का दर्द भी लेगा तैयारी करने में, दूसरी चीज़ इन नेता मंत्री इन लोगों को भी झेलेगा। क्योंकि इन लोगों का क्या है भाई, इन लोगों के तो अगर बेटे बेटी होंगे तो वो नेता का बेटा नेता ही बनेगा, ये पक्का है, ठीक है ना। जैसे आप लोगों ने देखा होगा मास्टर का बेटा मास्टर बनने का प्रयास करता है, पुलिस वाले का बेटा पुलिस बनने का प्रयास करता है, ऐसे नेता का बेटा ये तो शुरू से पैदाइशी जन्मजात ही नेता ही पैदा होते हैं, है ना। इनको कोई जो फीत है वो लगवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, ये तो मतलब पैदाइशी ही जो घर और घराने से जो पैदा होते हैं तो वो नेता ही पैदा होते हैं। दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को अपने बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ कैसे छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, कैसे डिमांड की जा रही है कि पुलिस की भर्ती निकालो, कैसे डिमांड की जा रही है कि जो आपकी टीचर की वैकेंसी है उसे निकालो। बस बोल दे रहे हैं कि टीचर की वैकेंसी का हुआ रास्ता साफ, आती है नहीं, UP POLICE भर्ती इतने पद कर दिए बावन हजार छह सौ निन्यानवे, अगर आएगी तो ही तो, पदों का क्या है, पद तो बढ़ते रहेंगे, वैकेंसी तो पिछले कई साल से लगातार बढ़ती चली जा रही है, लेकिन वैकेंसी निकालने का नाम नहीं लिया जा रहा। नौकरी के लिए बेरोजगारों का प्रदर्शन, संयुक्त युवा मोर्चा के बैनर तले बुधवार को पत्थर गिरजाघर धरना स्थल पर प्रतियोगी छात्रों ने मांग के समर्थन में नारेबाजी की। इतना और करना पड़ रहा है बताओ छात्रों को, है ना। तो संयुक्त युवा मोर्चा के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों ने बुधवार को पत्थर गिरजा घराना स्थल पर प्रदर्शन कर रोजगार अधिकार के लिए आवाज बुलंद की। संबोधित मुख्यमंत्री व प्रधानमंत्री जी को ज्ञापन भी देने की बात इन्होंने की। प्रतियोगी छात्रों ने विभिन्न विभागों में 6 लाख रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग की। युवा मोर्चा के संयोजक राजेश सचान ने कहा कि प्रदेश में रोजगार का बड़ा संकट है, लेकिन सरकार गंभीर नहीं है। अनिल सिंह ने कहा कि रिक्त पड़े 6 लाख पदों पर भर्ती शुरू की जाए। शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक जल्द पारित नहीं हुआ तो छात्र आंदोलन करने को मजबूर हो जाएंगे। ज्ञापन में टीजीटी पीजीटी के सभी लगभग 16,730 रिक्त पदों में तदर्थ के पदों को शामिल किया जाए। परिषदीय विद्यालय रिक्त पद जिसमें कि एक दशमलव दो छः लाख पद, राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक व प्रवक्ता के प्राप्त अधियाचनों पर विद्या मतलब विज्ञापन असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा कराने, पुलिस के लगभग प्रस्तावित बावन हजार पद तकनीकी संवर्ग में रिक्त पड़े एक लाख पदों समेत कुल छह लाख रिक्त पदों पर भर्ती शुरू की जानी चाहिए और आम चुनावों के पहले इसे पूरा किया जाने की मांग है। प्रदेश के आ, मतलब प्रदर्शन के दौरान रजत सिंह, राम बहादुर पटेल, रजत यादव जी, गोविंद मिश्र, मनीष कुमार, नीतीश पांडे समेत काफ़ी संख्या में प्रतियोगी छात्र मौजूद रहे। तो देखो भैया भाई, अब तो कुल मिला के बात यह है कि एक तो तैयारी, दूसरी चीज़ टेंशन और है कि कहीं पकड़ लिए तो पुलिस में और ये लट्ठपाटी करा देते हैं, ऐसा ही है ना। प्रदर्शन भी सोच समझ के मतलब छात्र लोग करते हैं। अब कुछ का कैरियर तक बेचारों का तबाह हो जाता है इस प्रदर्शन के चक्कर में, लेकिन सभी लोगों का फ़ायदा होता है। तो कहने का मतलब जो प्रदर्शनकारी हैं भाई उन्हें दिल से सैल्यूट है, दिल से सलाम है। आप लोगों ने आवाज़ उठाई, अब आपकी आवाज़ सरकार के कानों तक कितनी तेज़ गति से पहुंचेगी वो सरकार अपने आगे आने वाले समय में इसका जवाब देगी। तो मैं यही कहूँगा जल्द से जल्द वैकेंसी जारी की जाए, चाहे वो पुलिस वैकेंसी हो, चाहे कोई शिक्षा की वैकेंसी हो, सभी वैकेंसियों का जल्दी से जल्दी आना आपके लिए सुविधाजनक माना जाएगा। तो मैं अपनी वीडियो के माध्यम से यही उम्मीद, यही आशा करता हूं कि सरकार इस पर विचार करे और जल्द से जल्द वैकेंसी को निकाले। जय हिंद।